Hello everyone, welcome to Challenger classes. My name is Udit Gupta. हम लोग आज क्लास नाइन्थ का चैप्टर वन जो कि MATTER IN OUR SURROUNDING है वो डिस्कस करेंगे। अगर हम इस चैप्टर की बात करें तो इस चैप्टर में हम बेसिकली इन टॉपिक्स को डिस्कस करेंगे। हमारा टॉपिक क्या है? Physical nature of matter. सबसे पहले तो हम लोग स्टार्ट MATTER से करेंगे कि MATTER क्या होता है, उसके बाद MATTER की फिजिकल स्टेट के बारे में, फिजिकल नेचर के बारे में, CHARACTERISTICS और जो पार्टिकल्स, MATTER के पार्टिकल्स उनकी CHARACTERISTICS के बारे में, states of matter, changes in the state of matter और इवापोरेशन। ये बेसिकली हम पांच टॉपिक्स को डिस्कस करेंगे। बात करी जाए फिजिकल नेचर ऑफ MATTER और characteristics of particle of matter, तो ये हमारा आज का टॉपिक होगा। आज का जो लेक्चर है हम दो टॉपिक्स को एक साथ डिस्कस करेंगे, जो कि है फिजिकल नेचर ऑफ MATTER और characteristics of particles of matter. उसके बाद स्टेट्स, स्टेट्स ऑफ MATTER की एक नई लेक्चर बनाई जाएगी। उसके बाद changes, change in state of matter का भी एक और लेक्चर आएगा, थर्ड लेक्चर, और फोर्थ लेक्चर हमारा इवापोरेशन पर बेस्ड होगा। तो टोटल फोर लेक्चर्स में हम लोग इस चैप्टर को कवर करने की कोशिश करेंगे। ठीक है, स्टार्ट करते हैं। बात करी जाए MATTER की, तो WHAT IS MATTER, MATTER क्या है, इस पे बाद में आएंगे। बात करी जाए WHAT IS MATTER, MATTER है क्या, WHAT IS MATTER. देखिए, बहुत सिंपल टर्म्स में अगर समझा जाए, बहुत आसान भाषा में कहा जाए तो हर वो चीज जिसका वजन है, जिसके पास मास है, जिसके पास कुछ ना कुछ मास है, वो चीज MATTER है। और ऐसी चीज जिसके पास मास होने के साथ साथ वो स्पेस भी ऑक्यूपाई कर रहा है, उसको हम MATTER कहेंगे। कहने का मतलब ये है कि जैसे अगर मैं इस पेन की बात करूं तो ये पेन का कुछ ना कुछ मास होगा, पचास ग्राम होगा, साठ ग्राम होगा, सौ ग्राम होगा, कुछ भी होगा। और इसको रखने के लिए प्रॉपर जगह चाहिए। इसको रखने के लिए मैं इसको अपनी हथेली पर रख रहा हूं तो हथेली में कुछ जगह ले रहा है। जिस जगह पर मैंने इस पेन को रखा है अब उस जगह पर मैं कोई दूसरी चीज नहीं रख सकता, अब मेरे को कहीं और रखना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि इस जगह पर यह पेन रखा हुआ है, इसने ये जगह ऑक्यूपाई करी हुई है। तो MATTER क्या होता है? MATTER हर एक चीज जिसके पास मास है और वो क्या कर रहा है, स्पेस ऑक्यूपाई कर रहा है। स्पेस ऑक्यूपाई करने का मतलब उसको जगह चाहिए खुद को रखने के लिए, तो वो चीज MATTER कहलाती है। अब आप सोच के देखिए, हमारे आसपास हर एक चीज जो है वो MATTER है। अगर आप सोचेंगे ध्यान से तो हर एक चीज के पास मास है और हर एक चीज कुछ ना कुछ जगह ऑक्यूपाई कर रहा है। जैसे टेबल रखा हुआ है आपके पास, आपके हाथ में जो फोन है या लैपटॉप है, या आपके आसपास अगर कोई और चीजें रखी हुई हैं, ठीक है, जैसे आपका इरेजर हो गया, शार्पनर हो गया, ठीक है, आपका जो बेड पर रखा हुआ पिलो है, ठीक है, हर एक चीज क्या है, हर एक चीज के पास कुछ ना कुछ मास है और उसको रखने के लिए कुछ ना कुछ स्पेस चाहिए, तो हर एक चीज MATTER है। तो हमारे आसपास जितनी भी चीजें हम देख रहे हैं लगभग वो सारी चीजें क्या हैं, MATTER है। कैसे पता करेंगे कि वो MATTER है कि नहीं? अगर उनके पास मास है, कुछ वजन है और उनको रखने के लिए जगह चाहिए, वो कुछ स्पेस ऑक्यूपाई करें, मतलब वो अगर कहीं रखे हैं तो किसी पर्टिकुलर जगह पर रखने के बाद उन्हें कुछ जगह चाहिए, वो उस जगह को कवर करेंगे, तो वो चीज क्या है, वो MATTER है। अगर बात की जाए तो एक छोटा सा जो सैंड का पार्टिकल ना, रेत का एक छोटा सा पार्टिकल, उसका भी कुछ मास होगा, ठीक है।
तो जो रेत का जो छोटा सा पार्टिकल है उसका भी कुछ मास होता है, उसको भी रखने के लिए क्या चाहिए, कुछ स्पेस चाहिए, कुछ जगह चाहिए। वो बहुत छोटी जगह लेगा लेकिन लेगा, तो वो भी MATTER है। तो MATTER का इन, इन बहुत सिंपल टर्म्स में अगर समझा जाए तो हर एक चीज जिसके पास मास है और वो कुछ स्पेस ऑक्यूपाई कर रहा है, अब खुद को रखने के लिए कुछ जगह उसे चाहिए, तो वो क्या है, वो, वो क्या है, MATTER है। जैसे हम सब भी MATTER है, हम भी MATTER है। क्यों? क्योंकि हम लोग का भी कुछ वजन है और हम अगर एक जगह खड़े हैं तो उस जगह पर अगर हम खड़े हैं तो किसी और को अगल बगल खड़ा होना पड़ेगा, वो वहां नहीं हो सकता। क्यों? क्योंकि उस जगह को हमने ऑक्यूपाई करा हुआ है। तो हम भी क्या है, MATTER है। ठीक है, तो MATTER क्या होता है, हर एक चीज जिसके पास मास हो और वो स्पेस ऑक्यूपाई करे उसको हम MATTER कहते हैं। चलिए एक एग्जांपल से समझते हैं, हमारे बुक का ही ये क्वेश्चन है, हमें इसमें से शॉर्टलिस्ट करना है कि इनमें से कौन सी चीज MATTER है और कौन सी चीज MATTER नहीं है। बात करते हैं पहले चेयर। तो आप बताइए मुझे, क्या चेयर के पास कुछ मास है? बिल्कुल चेयर का मास होता है, कुछ वजन होता है और उसको रखने के लिए कुछ जगह चाहिए। अगर आपके घर में कोई स्टडी कॉर्नर है जहां पर आपका टेबल चेयर सेट है, तो वहां पर टेबल चेयर ने कुछ जगह ऑक्यूपाई करी, कुछ जगह घेरा हुआ है, तो यहाँ पर जो चेयर है वो स्पेस भी ऑक्यूपाई करता है और उसके पास मास भी है, तो ये MATTER है, ये बिल्कुल MATTER है। ठीक है, बात करते हैं एयर की, हवा। क्या हवा MATTER है? कहोगे सर हवा का तो वजन नहीं होता। ऐसा नहीं है, एयर का भी वेट होता है, एयर का भी वजन होता है। आपको एक एग्जांपल देता हूं मैं, आप हमारे घरों में जो एलपीजी सिलेंडर आता है वो है क्या, उसमें भरा क्या जाता है? उसमें भरी जाती है एलपीजी गैस, वो गैस होती है ना। तो हमारा खाली सिलेंडर होता है फोर्टीन केजी का, और वो एलपीजी गैस भरने के बाद वो सिलेंडर हो जाता है थर्टी केजीज का। तो जो फिफ्टीन या सिक्सटीन केजीज जो एक्स्ट्रा आ रहा है वो कहाँ से आ रहा है? वो गैस का ही तो वजन है। तो जो एयर होता है ना, एयर का भी अपना वेट होता है, अपना वजन होता है, ठीक है, मास होता है उसके पास भी। तो एयर के पास मास है और एयर भी स्पेस ऑक्यूपाई करता है। अब जैसे आप एलपीजी गैस को सिलेंडर में भर रहे हो तो सिलेंडर में जो भी स्पेस है वो उसको ऑक्यूपाई कर रहा है। तो, तो एयर भी क्या हो गया, जैसे एलपीजी एक गैस है वो भी एयर है। हमारे बलून में जो हम एयर भरते हैं वो सब क्या है, वो सब स्पेस ऑक्यूपाई कर रहे हैं। बलून क्यों, क्यों बलून आपका इन्फ्लेट हो जाता है, फूल जाता है? क्यों फूल जाता है बलून हवा भरने के बाद? क्योंकि उसको चाहिए स्पेस, वो एयर है उसको चाहिए स्पेस। तो स्पेस ऑक्यूपाई करने के चक्कर में बलून क्या होता है, इन्फ्लेट हो जाता है। तो यहाँ पर एयर भी हमारा क्या है, एयर भी हमारा MATTER है। एयर में भी पार्टिकल्स पाए जाते हैं, एयर में भी बहुत सारे पार्टिकल्स होते हैं। आप कभी जो घरों में जो सूरज की रोशनी आती है खिड़की से, उसमें देखना ध्यान से, आपको बहुत छोटे छोटे डस्ट पार्टिकल्स दिखाई देंगे। वो तो डस्ट पार्टिकल जो आपको दिख रहे हैं, उसके अलावा और भी छोटे छोटे पार्टिकल्स होते हैं, उनका भी अपना वजन है, बहुत कम है लेकिन उनका भी अपना वजन है। समझ में आ रही है बात? हम उन्हें भी, उनका भी वजन मेजर कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है, एयर भी हमारा MATTER है। नेक्स्ट आते हैं लव। क्या लव MATTER है? देखो लव क्या है ना, लव एक फीलिंग है, कोई वजन नहीं होता।
ठीक है, लव कोई वजन, देखो भैया प्यार एक फीलिंग है, आप फील कर सकते हो। अब अगर वजन होता तो एग्जैक्टली हमें पता चल जाता ना कौन हमसे कितना प्यार करता है, दिखावे वाली बात रही नहीं जाती। लेकिन लव का कोई वजन नहीं है, फील कर सकते हैं। लोग आपको फील कराए तो आपको लगता है प्यार करते हैं, नहीं करा रहे तो आपको लगता है प्यार नहीं करते। जैसे मम्मी पापा को देख लो, प्यार बहुत करते हैं लेकिन फील नहीं कराते, हमेशा डांटते रहते हैं, पढ़ लो, ये कर लो, वो कर लो, तो लगता है प्यार ही नहीं करते, लेकिन उनसे ज़्यादा प्यार कोई करता नहीं हमें। तो अगर लव का वजन होता ना, अगर हम उसको उसका तौल सकते कि दस के जी बीस के जी, तो हम एग्जैक्टली पता कर सकते हैं कि कौन हमसे कितना प्यार करता है, लेकिन तो है नहीं। तो यहाँ लव क्या एक फीलिंग है, ना तो इसका वजन है ना तो स्पेस ऑक्यूपाई कर रहा है। कहते हैं दिल में बहुत जगह है तुम्हारे लिए, या दिल में कोई जगह नहीं होती, दिल का काम से धड़कने का है, ठीक है। वो तो जगह हम जबरदस्ती बता देते हैं, दिल पे बोझ डाल देते हैं कि जगह वगह है, ऐसा कुछ होता नहीं है। तो लव क्या है, लव हमारा MATTER नहीं है, क्योंकि ना तो इसके पास मास है ना तो ये स्पेस ऑक्यूपाई कर रहा है, ठीक है। वो दिल विल में जगह वाला जो किस्सा वो बड़ा फालतू है, ऐसा कुछ नहीं होता, ठीक है। स्मेल, बात करते हैं स्मेल की, क्या स्मेल MATTER है? अगर हम स्मेल की बात करें तो स्मेल हमारा MATTER नहीं है। स्मेल एक सेंस है। जैसे आपको गर्मी लग रही है तो एक सेंस है, आप सेंस कर रहे हो अरे गर्म लग रहा है, बड़ा रूम टेम्परेचर ज्यादा है, तो क्या उसको वो जो गर्मी लग रही है क्या उसको कुछ वजन है क्या? नहीं है, ठीक है। आप कुछ देख रहे हो, मैं आपको देख रहा हूं, आप मुझे देख रहे हो, तो क्या हमारा देखना एक दूसरे को क्या कुछ मास के साथ है क्या कि हाँ मैं आपको पांच केजी से देख रहा हूं, आपको बीस केजी से देख रहा हूं, तो देखना एक सेंस है। हमारा सेंस ऑर्गन ना, फाइव सेंस ऑर्गन होते हैं, कौन कौन से होते हैं? Eyes, ear, nose, tongue and skin. तो ये नोज का काम है स्मेल करने का, तो ये स्मेल एक सेंस है, तो स्मेल एक सेंस है, ये इसका ये ना तो ये कोई MATTER नहीं है, क्योंकि ना तो स्मेल का कोई मास होता है ना तो ये स्पेस ऑक्यूपाई करता है, स्मेल एक सेंस है, तो ये भी MATTER नहीं है। अच्छा, जैसे लव MATTER नहीं है वैसे हेट भी MATTER नहीं होगा। हेट भी क्या है? फीलिंग है। आप किसी से दस केजी का नफरत नहीं कर सकते, दस केजी नफरत नहीं कर सकते। आप नफरत करते हो वो आपके ऊपर है, थोड़ी ज्यादा करते हो या कम करते हो, कितना स्ट्रॉन्ग फीलिंग है हेटरेड, हेटरेड वाली, वो आप पर डिपेंड करता है, लेकिन इसका कोई वजन नहीं होता, मास नहीं होता, ना तो स्पेस होता है, ठीक है। एलमंड्स, बादाम, बिल्कुल जो खाते हैं, ठीक है, ड्राई फ्रूट्स हमारा। तो एलमंड्स क्या होता है? एलमंड्स भैया उसका मांस होता है ना, खरीद के लाते हो ना बाजार से, आप उसको तौल के तो लाते हो, एक केजी का पैकेट या आपका प-, आधा केजी का पैकेट, तो यहाँ पर वो एक एक बादाम का कुछ वजन होगा तब जाकर के ना कई सारे बादाम मिलकर के एक केजी हो जा रहे हैं। तो एलमंड्स का क्या होता है, और वो एक पैकेट में आ रहे हैं, वो स्पेस ऑक्यूपाई कर रहे हैं पैकेट के अंदर, तो इनका मास और स्पेस, इनके पास मास भी होता है और ये स्पेस भी ऑक्यूपाई करते हैं, तो ये MATTER है, ये हमारा MATTER है। थॉट, विचार, मेरा विचार है कि हमें रोज सुबह जल्दी उठना चाहिए, तो क्या इसका कोई वजन है? थॉट क्या है? थॉट का कोई वजन नहीं होता, ना तो ये स्पेस ऑक्यूपाई करता है। थॉट विचार है, ठीक है, वो आ रहे हैं दिमाग में, वो माइंड का काम है, ठीक है। तो यहाँ पर थॉट भी हमारा MATTER नहीं है। कोल्ड, अभी मैंने बताया जैसे हॉट एक फीलिंग है ना, हमें गर्म लग रहा है, तो ये एक फीलिंग है, सेंस कर रहा है, हमारी स्किन सेंस कर रही है, तो ये भी एक सेंस है, कोल्ड, हमें ठंड लग रही है, तो ये MATTER नहीं है। लेमन जूस, अगर हम बात करते हैं लेमन वाटर या लेमन जूस की, तो लेमन वाटर, वाटर देखो, अब हम लेमन वाटर की बात करें तो अगर आपने लेमन वाटर बनाया तो उसको बना करके रखने के लिए आपको कोई बर्तन चाहिए, क्योंकि बर्तन में जगह होती है और उस जगह में आप लेमन वाटर को रखते हो। आ रही बात सुन। और लेमन वाटर अगर आपने बनाया तो उसका, उसका भी वजन होता है ना, बर्तन में अगर खाली बर्तन ले लो और उसमें लेमन वाटर भर दो तो बर्तन भारी हो जाएगा। क्यों? क्योंकि लेमन वाटर का अपना मास है और उसको रखने के लिए बर्तन चाहिए, क्योंकि बर्तन में स्पेस होता है जिसमें वो रखा जा सकता है। तो यानी लेमन वाटर को रखने के लिए स्पेस भी चाहिए। तो लेमन वाटर हमारा क्या है? ये भी हमारा MATTER है, ये भी हमारा क्या है? ये भी हमारा MATTER है। स्मेल ऑफ परफ्यूम, क्या ये MATTER है? क्या ये MATTER है? अब ये अच्छा है, सब तो समझ गए, इसका बताइए क्या ये MATTER है? जी बिल्कुल ये MATTER है। कहोगे सर अभी तो बोला स्मेल सेंस है, अभी बता रहे हो MATTER. देखिए परफ्यूम क्या है? परफ्यूम गैस है, गैस भरी जाती है ना, वो डब्बा आता है परफ्यूम का, जो भी बोतल वगैरह होती है, लिक्विड फॉर्म में होता है। तो जब आप स्प्रे करते हो तो परफ्यूम के पार्टिकल्स निकलते हैं, और वो पार्टिकल्स क्या है? पार्टिकल जो है वो पार्टिकल की वजह से वो स्मेल आ रही है ना आपको। तो पार्टिकल की देखो स्मेल ऑफ परफ्यूम, तो स्मेल ऑफ परफ्यूम बने पार्टिकल से, वो पार्टिकल्स आपके कपड़ों में स्टिक हो जाते हैं तो आपको स्मेल आती है अच्छी अच्छी। तो ये जो स्मेल ऑफ परफ्यूम है वो पार्टिकल्स की वजह से आ रही है, यहाँ पार्टिकल की वजह से वो स्मेल क्रिएट हो रही है। तो यहाँ पर वो जो पार्टिकल, अच्छा परफ्यूम की बोतल भी आती है, आप देखते हो दो सौ एम एल लिखा होता होगा, पचास एम एल लिखा होता होगा, वो एम एल क्या है? वो उसको आप रख, इस एम एल एक स्पेस है कि पचास एम एल का, इसको रखने के लिए पचास एम एल का कोई बोतल वगैरह चाहिए। तो वो जो पार्टिकल्स हैं उनको रखने के लिए स्पेस चाहिए, साथ ही साथ उनका वजन भी होता है, शीशी भारी भी होती है थोड़ी, शीशी के अंदर जो लिक्विड है वो उसका भी कुछ वजन होता है। तो ये जो स्मेल ऑफ परफ्यूम है ना, परफ्यूम के जो पार्टिकल्स है ना, परफ्यूम के जो पार्टिकल्स हैं उनकी वजह से स्मेल आ रही है, और पार्टिकल्स के पास मास भी और स्पेस भी ऑक्यूपाई कर रहे हैं, ठीक है। वो आप छिड़कते हो ना अपने ऊपर तो वो पार्टिकल्स आपके कपड़ों में स्टिक हो जाते हैं, तो जिस वजह से स्मेल आती है। तो स्मेल ऑफ परफ्यूम हमारा MATTER होगा, ठीक है, ये हमारा MATTER होगा। क्योंकि स्मेल क्या है, ये स्मेल जो आ रही है वो पार्टिकल्स की वजह से आ रही है, स्मेल ऑफ परफ्यूम। तो जब परफ्यूम के पार्टिकल्स उनकी वजह से स्मेल क्रिएट हो रही है, तो वो जो पार्टिकल्स की स्मेल है उन पार्टिकल्स के पास मास भी है और साथ ही साथ वो स्पेस भी ऑक्यूपाई करते हैं, ठीक है। अब देखो पार्टिकल्स के पास मास है, वो कुछ भी हो सकता है, वो बहुत छोटा भी हो सकता है। बहुत छोटा का मतलब अगर किसी पार्टिकल के पास ये इतना भी मास है ना, अगर किसी पार्टिकल के पास इतना भी मास है तो वो भी MATTER है, तो वो भी MATTER है। समझ में आ रही बात, कितना कम मास है तो ये भी क्या है, MATTER. इससे भी कम मास है तो भी वो MATTER, लेकिन मास होना चाहिए, बिना मास के नहीं। जैसे यहाँ पर हेट का कोई मास नहीं, लव का कोई मास नहीं। आप किसी को किसी की बहादुरी को मेजर कर सकते हो कि वो बहुत बहादुर है। आप देखो उसकी बहादुरी को देख करके अंदाजा लगा सकते हो, उसने कोई ऐसा काम किया कि लगा हाँ बहादुर है तो आप बोल सकते हो। आपको देख के नहीं पता चलेगा अरे इसके पास ये तो पांच किलो बहादुर है, ये तो दस किलो बहादुर है, ऐसा नहीं होता ना। तो बहादुरी क्या है, वो एक फीलिंग है कि कोई ब्रेव है कि नहीं, तो वो MATTER नहीं है। तो कोई हर वो चीज जो मास रखती है, जिसका कुछ मास है और वो स्पेस ऑक्यूपाई कर रहा है, तो उसको हम क्या कहेंगे, MATTER कहेंगे। ठीक है, ये हो गया MATTER का कॉन्सेप्ट क्लियर। आगे देख लेते हैं थोड़ा, यहां पर देखिए, अभी हम पढ़ेंगे सॉलिड, लिक्विड और गैसेस के बारे में, अपने स्टेट ऑफ MATTER के बारे में नेक्स्ट लेक्चर जो हम बनाएंगे। पहले यहाँ देख लीजिए, अगर हम बात करते हैं hat, pencil, skateboard, table, snow, bicycle, apple, computer, tree house, ये सब क्या है? ये सब के पास मास है, सब चीज के पास, ये जितनी भी सॉलिड चीजें यहाँ पर है सबके पास मास है और सब स्पेस ऑक्यूपाई कर रहे हैं, ये सभी MATTER है। वैसे ही लिक्विड में आ जाते हैं, water in a pool, sorry, milk, drink, hot chocolate, rain, soup, juice, drink, ये सभी क्या है, सभी स्पेस ऑक्यूपाई कर रहे हैं। ड्रिंक को रखना है तो आपको ग्लास चाहिए, ग्लास में स्पेस ऑक्यूपाई करेगा, उसका कुछ वजन होगा। वाटर इन पुल, पुल जो ये आपका पूल है, इस पूल में पानी भरा है, तो ये पूल ने स्पेस दिया है ना पानी को, पानी को जो जगह चाहिए उस किसने दिया है, पूल ने दिया है। तो इस वजह से यहाँ पर क्या है, वाटर जो है वो भी, जो पूल में वाटर है वो भी MATTER है, मिल्क भी MATTER है, पैकेट में आता है, भारी होता है, ठीक है, मास होता है उसके पास, रखने के लिए उसको जगह चाहिए तो इसलिए पैकेट में पैक करते हैं। ड्रिंक हो गया, रेन हो गई, सबके पास मास है और सबके पास स्पेस, वो स्पेस भी ऑक्यूपाई करते हैं। आगे बढ़ते हैं, अब ये हो गई लिक्विड वाले, लिक्विड। अब गैसेस की बात करते हैं, हवा, air, hot air balloon, wind from fan, ये सभी MATTER. कहोगे सर यहाँ तो मास ही नहीं है, MATTER कैसे होगा ये? तो मैंने जैसे बोला कि विंड, हवा, हवा का देखो भैया मास होता है, हवा भारी होती है, हवा हल्की भारी दोनों होती है, ठीक है। अब यहाँ पर देखो, यहाँ पर अब जैसे हम पढ़ेंगे आगे चैप्टर्स में तो हम देखेंगे जो गर्म हवा होती है वो हल्की होती है, उसका मास कम होता है, लेकिन जो ठंडी हवा होती है वो भारी होती है। तभी तो हमारा एक प्रोसेस होता है कन्वेक्शन वाला, ठीक है। Land, land bridge, sea bridge अगर आपने पढ़ा हो तो वहां पर क्या होता है, हॉट एयर जो होती है हल्की होती है तो जिस वजह से ऊपर चली जाती है, और ठंडी हवा जो कि भारी होती है वो नीचे ही रहती है, तो वो क्या करती है, हॉट एयर की जगह ले लेती है। तो एक ब्रीज क्रिएट होता है ना, लैंड ब्रिज और सी ब्रिज। चलिए पढ़ेंगे तो हवा भी, हवा में भी बहुत सारे पार्टिकल, देखो अभी हमें पढ़ा, हमें ये भी पता है ना कि जो हमारी एयर है, वो हमारी जो एयर है, जो हमारी एयर होती है उसमें 78% नाइट्रोजन होता है। कितना? 78% नाइट्रोजन, ठीक है, 78% नाइट्रोजन होता है, नीचे लिख देता हूं, 78% नाइट्रोजन होता है ना एयर में, 78% नाइट्रोजन। और क्या होता है, 21% ऑक्सीजन, 21% ऑक्सीजन और 1% अदर गैसेस। तो ये एयर भाई बहुत सारे गैसेस से बनी है, nitrogen gas, oxygen gas, carbon dioxide, sulphur dioxide, hydrogen gas, बहुत सारी गैसेस से बनी है हमारी एयर। और ये सभी जो गैसेस हैं, ये सभी गैसेस के पार्टिकल, ऑक्सीजन का पार्टिकल जो आप इनहेल कर रहे हो, ऑक्सीजन के मॉलिक्यूल्स यानी पार्टिकल्स को इनहेल कर रहे हो, तो पार्टिकल का कुछ मास है। तो एयर भी बहुत सारे छोटे छोटे अलग अलग गैसेस के पार्टिकल से बना है और उन सभी पार्टिकल का क्या है, मास है, ठीक है। तो एयर भी क्या है, एयर भी MATTER है, ठीक है। आगे अगर हम बढ़ें तो यहाँ पर फिजिकल नेचर ऑफ matter की अगर हम बात करें तो फिजिकल नेचर ऑफ matter, देखो फिजिकल नेचर ऑफ matter का मतलब क्या है कि matter एग्जिस्ट कैसे करता है, ठीक है, matter एग्जिस्ट किस फॉर्म में करता है, इस चीज को समझते हैं। तो यहाँ पर एक एक्सपेरिमेंट है एनसीईआरटी का। देखिए पहली बात तो matter जो है ना पार्टिकल से बना है। matter का जो नेचर है, matter जो है छोटे छोटे पार्टिकल से बना हुआ है, छोटे छोटे पार्टिकल से बना है। इसको भी हम इस एक्टिविटी से समझते हैं। हमें क्या करना है, हमें एक बीकर में पानी लेना है। क्या करना है, हमें एक बीकर में पानी लेना है, उस बीकर को पूरा पानी से भर देना है, ठीक है। उसके बाद हमें उसमें ऐड करना है सॉल्ट या शुगर। हमें चाहे तो सॉल्ट आप ऐड कर लीजिए, चाहे आप शुगर ऐड कर लीजिए, आपकी मर्जी। उसके बाद क्या करिए, उसके बाद उसको अच्छे से मिक्स करिए। तो अच्छे से मिक्स करने के बाद क्या होगा, पूरी चीनी पानी में घुल जाएगी या पूरा जो नमक है वो पानी में घुल जाएगा। तो डिजॉल्व हो गया, घुल गया, इसका मतलब क्या है, क्या मतलब है इसका डिजॉल्व हो गया, घुल गया। तो यहाँ पर आप देखोगे जैसे ही आप चीनी को पानी में डालोगे तो जो चीनी पानी में नीचे जाने के बाद जस्ट अभी अगर आपने डाला तो पानी में नीचे जाती हुई चीनी आपको दिखाई देगी, पार्टिकल्स दिखाई देंगे। लेकिन जब अच्छे से आपने मिक्स कर दिया तो पार्टिकल्स गायब हो जाएंगे। तो पार्टिकल्स गए कहाँ, क्वेश्चन ही आता है वो पार्टिकल्स गए कहाँ। तो वो पार्टिकल्स जो हैं, वो जो चीनी के क्रिस्टल्स हैं, वो पार्टिकल्स इतना ज्यादा छोटे-छोटे पार्टिकल्स में टूट गए कि वो सभी पार्टिकल्स पानी में अच्छी तरीके से मिल गए। तो यानी वो जो ची-, चीनी का जो दाना जो बहुत छोटा आपको दिख रहा है वो भी बहुत सारे छोटे-छोटे पार्टिकल से बना हुआ है। और जैसे ही आप चीनी को पानी में डाल रहे हो तो चीनी उन छोटे-छोटे पार्टिकल्स में टूट जा रही है और पूरे के पूरे पानी में अच्छी तरीके से घुल जा रही है। ऐसे समझो आप, जब आप पानी में चीनी को अच्छे से घोलते हो तो जब आप उस पानी को पीते हो तो पूरा पानी मीठा हो जाता है। क्यों मीठा हो जाता है? क्योंकि पानी के साथ साथ आप चीनी का पार्टिकल भी आपको, आप क्या कर रहे हो, आप इनटेक कर रहे हो, चीनी के पार्टिकल्स भी पानी के साथ आप क्या कर रहे हो, इनटेक कर रहे हो। तो वो पार्टिकल्स पानी में हर जगह पहुंच चुके हैं। कैसे पहुंचे? चीनी तो इतनी सी डाली थी, वो पूरे पानी में कैसे फैल गई? तो वो चीनी के स्पा-, जो चीनी थी वो उस, वो इत-, उसके जो भी क्रिस्टल्स थे, चीनी के जो भी क्रिस्टल्स थे वो इतने ज्यादा छोटे-छोटे पार्टिकल्स में टूट गए कि टूटने के बाद वो पानी में हर जगह फैल गए। तो इससे ये पता चलता है कि हर जो भी matter है वो बहुत ज्यादा छोटे-छोटे पार्टिकल से मिलके बने, ठीक है। जैसे हम, मैं, मैं, मेरी पूरी बॉडी एज आपको एज अ होल दिख रही है, लेकिन क्या ये बॉडी एज अ होल है? नहीं, इसमें कई सारे ऑर्गन्स हैं, अलग-अलग जगह सिचुएटेड है बॉडी के अंदर, ठीक है। तो ये कई सारे ऑर्गन से बनी, हमारी बॉडी कई सारे ऑर्गन सिस्टम से बनी। और ये ऑर्गन सिस्टम क्या करें, ये भी ऑर्गन सिस्टम बहुत ज्यादा छोटे-छोटे पार्टिकल जिनको हम सेल बोलते हैं उनसे बने हुए हैं, और सेल के अंदर भी चीजें पाई जाती हैं। तो आप ये कह सकते हो कि हमारा जो पूरी बॉडी आपको एज अ होल दिख रही है, ये बहुत ज्यादा छोटे-छोटे पार्टिकल का एक क्या है, कॉम्बिनेशन है जो हमारी बॉडी को बना रहा है। वैसे टेबल हो गया, चेयर हो गया, या कोई भी दूसरा पार्टिकल हो गया, वो सभी बहुत छोटे-छोटे टाइनी पार्टिकल से बने हुए हैं, इतने छोटे कि हम उन्हें देख भी नहीं सकते।
इतने छोटे कि हम उन्हें देख भी नहीं सकते, इतने ज्यादा छोटे-छोटे पार्टिकल से वो बने हुए हैं। और उसके बाद ही जब सारे छोटे-छोटे पार्टिकल कंबाइन करते हैं तो पूरा एक MATTER आपको देते हैं, पूरी एक चीज आपको दिखती है, चाहे वो चेयर के फॉर्म में दिख रही हो, चाहे वो फैन के फॉर्म में दिख रही हो, चाहे वो कूलर के फॉर्म में दिख रही हो, चाहे वो मोबाइल फोन के फॉर्म में दिख रही हो, वो सभी जो भी आपको चीजें दिख रही हैं वो सभी चीजें बहुत छोटे-छोटे पार्टिकल से मिलकर बनी हैं और उनको हम कहते हैं पार्टिकल्स ऑफ MATTER. क्योंकि वो जो MATTER है, वो जो फोन है वो MATTER है और वो बहुत ज्यादा छोटे-छोटे पार्टिकल से बना है, तो उन पार्टिकल्स को क्या कहेंगे, हम कहेंगे पार्टिकल्स ऑफ MATTER. तो यहां से आप समझ सकते हो कि जो MATTER है वो किससे बना हुआ है, MATTER पार्टिकल से बना हुआ है। आगे बढ़ते हैं, यहां पर हम एक और बात अभी हम समझेंगे। मैंने अभी बताया कि जो ये पार्टिकल्स हैं ये बहुत ज्यादा छोटे-छोटे पार्ट, मतलब ये जो पार्टिकल्स हैं बहुत ज्यादा छोटे, बहुत ज्यादा छोटे, इतने छोटे कि हम उनको इमेजिन भी नहीं कर सकते, हमें दिखेंगे ही नहीं वो, इतने छोटे हैं। ऐसे हवा में कितने पार्टिकल्स हैं अभी आपके आसपास ही ऑक्सीजन गैस के कितने पार्टिकल्स होंगे, नाइट्रोजन गैस के होंगे, कार्बन डाइऑक्साइड गैस के होंगे, लेकिन आपको दिख रहे हैं क्या? नहीं दिख रहे। वो इतने ज्यादा छोटे हैं कि आपको दिखाई नहीं दे रहे, इसीलिए आपको लगता है कि एयर में तो मास ही नहीं है, एयर तो कुछ है ही नहीं। ऐसा नहीं है, वो पार्टिकल्स इतने ज्यादा छोटे हैं कि हमें दिखाई नहीं दे रहे, वो अलग बात है। तो यहाँ पर हम एक एक्टिविटी करेंगे जिससे ये पता चलेगा कि जो पार्टिकल्स होते हैं MATTER के वो बहुत छोटे होते हैं। करना क्या है इस एक्टिविटी में, हमें लेना है पोटेशियम परमैंगनेट। क्या लेना है, हमें लेना है पोटेशियम परमैंगनेट, ठीक है, पोटेशियम परमैंगनेट। पोटेशियम परमैंगनेट क्या होता है, ये कंपाउंड होता है, अभी आगे चल के हम इसको समझेंगे। हमें पोटेशियम परमैंगनेट लेना है, जैसे चीनी होती है ना वैसे ही होता है, ये क्रिस्टल्स के फॉर्म में होता है। हमें दो तीन क्रिस्टल पोटेशियम परमैंगनेट के लेने हैं और हमें लेना है बिल्कुल साफ पानी सौ एम एल। हमें बिल्कुल क्लीन वाटर लेना है या हमें बस वाटर लेना है सौ एम एल एक बीकर में। उसके बाद तो उसमें हमें क्या करना है, दो तीन क्रिस्टल डालने हैं पोटेशियम परमैंगनेट के। अब होगा क्या, होगा ये कि पोटेशियम परमैंगनेट के क्रिस्टल्स क्या होंगे, छोटे-छोटे पार्टिकल्स में टूटना शुरू हो जाएंगे और टूटेंगे और टूटते टूटते क्या होंगे, पूरे जब पानी में फैल जाएंगे तो पूरे पानी का कलर पिंक हो जाएगा। यहां से भी समझ सकते हैं पूरे पानी का कलर पिंक हुआ कैसे, क्योंकि जो क्रिस्टल आपने डाले थे उसके पार्टिकल, देखो पोटेशियम परमैंगनेट क्रिस्टल है पिंक कलर के, वो जहां पर भी जाएंगे कलर पिंक कर देंगे। तो इससे समझ में आ रहा है कि पोटेशियम परमैंगनेट के क्रिस्टल जब आपने पानी में डाला तो वो पानी में हर जगह फैल गए और पानी में हर जगह फैलने के बाद पूरे पानी का कलर क्या कर दिया, पिंक कर दिया। इसका मतलब वो क्रिस्टल छोटे-छोटे पार्टिकल्स में टूटे हैं और हर एक पार्टिकल पानी में हर जगह फैल जा रहा है। आ रही है बात समझ में? अब यहां पर पूरे पानी का कलर हो गया पिंक। अब आपको करना क्या है इसमें, अब आपको यहां से इस वाले में से, इस वाले हंड्रेड एम एल सॉल्यूशन में से जिसमें आपने अभी पोटेशियम परमैंगनेट अच्छे से डिसॉल्व किया, उससे दस एम एल आपको वो जो मिक्सचर है उसको आपको निकाल लेना है, पोटेशियम परमैंगनेट और वाटर का जो मिक्सचर है उसको 10 एम एल निकाल लेना है। 10 एम एल निकालने के बाद उसको फिर एक साफ पानी में आपको डालना है। फिर एक साफ पानी में डालने पे क्या होगा, आप देखोगे उसका भी कलर पिंक हो जाएगा, जाहिर सी बात हो जाएगा, लेकिन उतना डार्क पिंक नहीं रह जाएगा जितना डार्क पिंक इसका था। इस वाले जो बीकर का जो कलर था वो ज्यादा पिंक होगा एज कंपेयर टू इससे। क्यों होगा ऐसा? क्योंकि जब आपने 10 एम एल पोटेशियम परमैंगनेट वाला पानी इसमें लिया तो क्या सारे के सारे पोटेशियम परमैंगनेट के पार्टिकल इसमें से इसमें आ जाएंगे? नहीं, जितना आ सकते होंगे, जितने होंगे उतने ही आएंगे, थोड़े से ही आएंगे। उसके बाद जब आप इसमें डालोगे तो वो पोटेशियम परमैंगनेट के पार्टिकल्स फिर से पूरे पानी को पिंक कर देंगे। कैसे करेंगे पिंक? यानी हर जगह फैल रहे हैं तो वो और टूटेंगे, वो और ज्यादा टूटेंगे, क्योंकि उनके पास अभी और देखो क्या हो गया ना, यहाँ पर उनको पूरे पानी में फैलना है, तो अभी यहाँ पर जब वो पूरे पानी में फैल चुके थे तो अब क्या हो गया, उनका काम हो गया, अब वो और उनके पास जगह नहीं कि वो फैल पाए, तो टूटना बंद हो गए। लेकिन जैसे ही मैं इसमें डालूंगा तो उनके पास अभी और स्पेस है, वो और जगह और ज्यादा फैल सकते हैं, तो वो और टूटेंगे और टूटेंगे और पूरे पानी में फैल जाएंगे। और टूटने की वजह से जो पार्टिकल पहले दो एक जगह आ रहे थे वो अब एक ही पार्टिकल पानी में एक जगह होगा, तो जिस वजह से वहां का कलर हल्का सा लाइट पिंक हो जाएगा। उसके बाद सेम प्रोसेस हमें इसके साथ करना है। यहाँ पर हम देखेंगे कि इसका कलर और लाइट पिंक हो गया, वो पार्टिकल और टूटा और ज्यादा फैला, समझ में आ रही है बात, और यहाँ पर फिर और ज्यादा लाइट पिंक होगा। तो इस एक्टिविटी से पता चलता है कि पार्टिकल्स इतने ज्यादा छोटे हैं कि हम उनको इमेजिन भी नहीं कर सकते, क्योंकि वो लगातार टूट रहे हैं, अब कब तक टूटेंगे पता नहीं। एक, एक हाँ, लेकिन एक है, एक स्टेज आएगा कि वो अब नहीं टूट पाएंगे, तो ठीक है। तो अब यहाँ पर हम समझ सकते हैं कि जो भी पार्टिकल है वो क्या बना है, वो जो भी MATTER है वो पार्टिकल से बना हुआ है। पोटेशियम परमैंगनेट का इतने छोटे छोटे क्रिस्टल भी इतने सारे पार्टिकल से बने कि वो सारे पार्टिकल इस पूरे पानी में फैल रहे हैं, टूट करके पिंक करते रहे पूरे पानी को। तो इससे पता चलता है कि जो पार्टिकल्स हैं वो हमारी इमेजिनेशन से ज्यादा छोटे हैं, हम हम इमेजिन भी नहीं कर सकते, नैनोमीटर्स में होते हैं, नैनोमीटर्स। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अब यहां पर देखिएगा ध्यान से, अब ये जो अब हमें पता तो चल गया कि MATTER क्या होता है, MATTER पार्टिकल से बना होता है। अब हम बात करते हैं पार्टिकल्स के CHARACTERISTICS की, कि ये पार्टिकल्स की CHARACTERISTICS क्या है। कुछ तो खासियत होगी, कुछ तो प्रॉपर्टीज होगी। और मैं आपको यह भी बता देता हूं कि इन्हीं CHARACTERISTICS की वजह से, इन्हीं CHARACTERISTICS की वजह से जो MATTER है वो तीन स्टेट में पाया जाता है, सॉलिड, लिक्विड एंड गैसेस। ठीक है, तो पहला है particles of matter have space between them. Particles of matter में स्पेस होते हैं। ये तो अभी हमने जो दो एग्जांपल पढ़ा उससे भी हम बड़े आराम से समझ सकते हैं। देखो आप समझो, वो पार्टिकल्स जो चीनी के पार्टिकल्स थे वो चीनी के पार्टिकल्स गए कहां?
वो चीनी के पार्टिकल्स गए कहाँ, वो हमें दिख क्यों नहीं रहे, वो गए कहाँ? तो एक्चुअली जो वाटर है ना, वाटर कई सारे छोटे छोटे वाटर के पार्टिकल से बना हुआ है। अब वाटर के पार्टिकल्स में स्पेस होता है, तो चीनी के पार्टिकल्स क्या करते हैं, उन्हीं स्पेस को जाकर के क्या करते हैं, उन्हीं स्पेस में जाकर के सेटल डाउन हो जाते हैं, उसी स्पेस में जाकर के क्या होते हैं, बैठ जाते हैं। अब आप ऐसे समझिए, आप अपने घर में एक गिलास पानी लीजिए और उसमें चीनी डालिए, बड़े ध्यान से डालिएगा, जल्दी जल्दी में मत करिएगा, बड़े आराम से डालिएगा, और क्या देखिएगा, और, और उसमें मार्क लगा लीजिएगा अपने गिलास पे जो है पेन, पेन से या किसी चीज से जिससे इसमें निशान लगाया था, अब मार्क लगा लीजिएगा कि यहां तक पानी भरा हुआ था। उसके बाद उसमें चीनी डालिए। अब देखो चीनी, पानी का भी अपना मास है, पानी को भी स्पेस चाहिए, चीनी का भी अपना मास है, उसे भी स्पेस चाहिए। तो चीनी डालने से होना क्या चाहिए था, चीनी डालने से होना चाहिए था कि पानी का लेवल थोड़ा ऊपर बढ़ जाना चाहिए था। आपने वो प्यासे कौवे वाली कहानी सुनी होगी ना, घड़े में पानी बहुत कम था, उसे प्यास लगी थी तो उसने पत्थर डाला और पानी ऊपर आ गया। तो वहां पर क्या था, वहां पर पत्थर को भी स्पेस चाहिए, पानी ने नीचे जगह घेरी हुई थी, पत्थर को जब मैंने डाला तो पत्थर नीचे चला गया, कौवे ने पत्थर जब नीचे डाला, पानी पत्थर को घड़े में डाला तो पत्थर नीचे चला गया, तो पानी ने जो नीचे स्पेस कवर किया था वो पत्थर ने कवर कर लिया, तो पानी थोड़ा ऊपर आ गया। ऐसे करके जब जब वो पत्थर डालता था तब तक पानी ऊपर आता था, ठीक है। तो यहाँ पर हर पार्टिकल को स्पेस चाहिए, तो यहाँ पर चीनी को क्यों नहीं चाहिए, चीनी क्यों पानी का लेवल नहीं बढ़ा, चीनी ऐड करने के बाद भी पानी का लेवल क्यों नहीं बढ़ा, क्योंकि चीनी ने कोई एक्स्ट्रा जगह घेरी ही नहीं। चीनी ने क्या किया, चीनी ने जो पानी के बीच में जो स्पेस प्रेजेंट था उसी को कवर किया ना। अभी चीनी के पास जगह है, कहाँ है जगह, वो जो वाटर के पार्टिकल्स उनके बीच में जो जगह है वो जगह वो ऑक्यूपाई कर रहा है। तो जो भी पार्टिकल ऑफ MATTER होते हैं ना, इनके बीच में स्पेस होता है। क्या होता है, स्पेस होता है। अगर मैं आपको बना के दिखाऊं, अगर मैं आपको ऐसे समझाऊं, सपोज that ये हमारा कोई बीकर है, ये हमारा कोई बीकर है और इसमें हमने पानी भरा है, तो पानी के पार्टिकल्स होंगे ऐसे, बहुत सारे पार्टिकल्स एक साथ होंगे पानी के, बहुत सारे पानी के बहुत सारे ऐसे ऐसे पार्टिकल्स होंगे छोटे छोटे, ठीक है। और ये पार्टिकल्स जो हैं, इन पार्टिकल्स में होगा स्पेस। आपको एक्चुअली ये दिखेगा नहीं स्पेस है कि नहीं, लेकिन पार्टिकल्स के बीच में होता है स्पेस, वो बहुत कम स्पेस होता है ना भैया, पार्टिकल ही इतने छोटे हैं, स्पेस भी बहुत छोटा होता है, तो हमें समझ में आता है कि वो एक का एक पानी है, लेकिन ऐसा नहीं है। अब जैसे ही आप चीनी के क्रिस्टल्स डालते हो इसमें, तो जैसे ही आप चीनी के क्रिस्टल्स इसमें डालते हो तो चीनी के क्रिस्टल जो होते हैं ना, वो यहाँ पर जो पानी के बीच में जो स्पेस है ना, उसको ऑक्यूपाई कर लेते हैं, उसको ऑक्यूपाई करना शुरू कर देते हैं। वो कोई एक्स्ट्रा जगह नहीं मांगते कि हमें लाओ एक्स्ट्रा जगह दो, वो पानी के बीच में जो ये स्पेस है ना उसको ऑक्यूपाई कर लेते हैं। तो इस वजह से पूरा पानी क्या होता है, मीठा हो जाता है। तो अगर आप इतना पानी पियोगे तो इतना पानी पी रहे हो तो भी इसके पानी के पार्टिकल्स के साथ साथ क्या जा रहे हैं, चीनी के पार्टिकल्स भी जा रहे हैं, तो पानी आपको क्या लग रहा है, मीठा लग रहा है। तो जो भी पार्टिकल्स होते हैं ना MATTER के, उनके बीच में स्पेस होता है।
सॉलिड के पार्टिकल्स की अगर हम बात करें, जैसे कोई भी सॉलिड चीज है ना, जैसे टेबल, चेयर, ठीक है, आयरन, ये सब सॉलिड है, आयरन की रॉड हो गई, तो ये सब सॉलिड है। सॉलिड हैं तो इनके पार्टिकल्स के बीच में स्पेस बहुत कम है, इस वजह से ये सॉलिड है। तो जो भी सॉलिड होते हैं ना, उनके पार्टिकल्स में स्पेस बहुत कम होता है, और यही चीज उनको क्या बनाती है, सॉलिड बनाती है। चलिए ठीक है, आगे बढ़ते हैं। तो हमने पहली चीज समझ ली कि जो पार्टिकल्स ऑफ MATTER है उनके बीच में क्या होता है, स्पेस होता है, ठीक है। सॉरी, आगे क्या लिखा है, particles of matter are continuously moving. Particles of matter क्या करते हैं, लगातार मूव करते हैं। इसके लिए एक एक्टिविटी बहुत अच्छी है एनसीईआरटी में, आपको उससे समझाता हूँ। दो एक्टिविटी मैं डिस्कस करूंगा यहाँ पर। आप क्या लीजिए, आप एक पानी लीजिए, उसमें ना इंक के एक ड्रॉप डाल दीजिए, आपको एग्जैक्टली दिखेगा कि इंक की ड्रॉप कैसे फैल रही है पानी में, कैसे फैल रही है और फैलते फैलते फिर पूरे पानी का कलर चेंज कर रही है। तो इंक की ड्रॉप फैल कैसे रही है, क्योंकि इंक के ड्रॉप के सारे पार्टिकल्स मोशन में हैं। आपने इंक की ड्रॉप डाली तो डालते ही बात खत्म हो जानी चाहिए थी ना, वो इंक ड्रॉप पूरे पानी में फैल कैसे गई? तो वो इंक की ड्रॉप पूरे पानी में फैली इस वजह से क्योंकि जो भी पार्टिकल्स थे इंक की ड्रॉप के, इंक की ड्रॉप में जो भी पार्टिकल्स थे इंक के, उन वो क्या थे, वो मोशन में थे, वो मूव कर रहे थे, और मूव करने की वजह से उन्होंने क्या किया, पूरे पानी में वो फैल गए और पानी को क्या किया, पानी का कलर चेंज कर दिया। और एक और एग्जाम्पल है, आप इसेंस स्टिक ले लो, अगरबत्ती जिससे पूजा वगैरह करते हैं घर में, वो अगर रूम के किसी कॉर्नर में आप जला दीजिए तो उसकी स्मेल आप तक आएगी। अगर कॉर्नर में जल रहा है और दूसरे कॉर्नर में खड़े आपको स्मेल है, कैसे आ रही है कि ये जो पार्टिकल्स, जो अगरबत्ती के जो पार्टिकल्स जो जल रहे हैं, वो आपको स्मोक जो दिख रहा है ना, वो भी MATTER है। वो जो धुआं निकल रहा है अगरबत्ती से वो भी MATTER है, वो भी गैसेस से बना हुआ है। वो स्मोक ट्रेवल कर रहा है ना, मूव कर रहा है ना, तभी तो आप तक पहुंच रहा है। गर्म खाने की खुशबू, जो गर्म खाना होता है, जो उसकी खुशबू होती है, खुशबू एक्चुअली जो स्मेल होती है, वो एरोमा जो बना है, एरोमा का मतलब होता है प्लीजेंट स्मेल। तो वो जो एरोमा है, जो खाने का, जो गर्म खाने का जो एरोमा है, जो गुड स्मेल है, प्लीजेंट स्मेल है, वो आप तक कैसे पहुंच रही है? वो जब जब खाना पकाते हो ना, तो बहुत सारे जो पार्टिकल्स होते हैं वो इवापोरेट हो जाते हैं या वेपराइज हो जाते हैं। वो क्या बन जाते हैं, वो गैस बन जाते हैं, और वो गैस फिर वो ट्रेवल करता है। जब वो ट्रेवल करता है और हम तक पहुंचता है तो हमें स्मेल आती है। तो यहाँ पर जो पार्टिकल होते हैं ना MATTER के, वो लगातार मूव करते रहते हैं। डिपेंड, देखो अब यहाँ पर ये जरूरी नहीं कि सभी एक ही स्पीड से ट्रेवल करेंगे, वो डिपेंड करेगा कौन सा पार्टिकल किस स्पीड से ट्रेवल करेगा, इसको भी हम डिस्कस करेंगे। तो पार्टिकल्स ऑफ MATTER क्या करते हैं, लगातार मोशन में होते हैं। क्या होते हैं, लगातार मोशन में होते हैं। I hope आपको ये सारी चीजें समझ में आ रही होंगी। आगे बढ़ते हैं। Particles of matter attract each other. Particles of matter एक दूसरे को अट्रैक्ट करते हैं। पार्टिकल्स ऑफ MATTER क्या करते हैं, एक दूसरे को अट्रैक्ट करते हैं। क्या मतलब है इसका? अब यहां पर अगर आप सॉलिड को देखोगे, कोई भी सॉलिड को देखोगे, उसको तोड़ना मुश्किल है। अगर कोई मैं सॉलिड ले लेता हूँ, जैसे मैं वुड ले लूँ या आयरन ले लूँ, उसको तोड़ना मुश्किल है, ठीक है। वाटर को अगर मैं बात करता हूँ, वाटर की बात करता हूँ तो तोड़ तो नहीं सकते, लेकिन अगर आप वुड में, जैसे ये पेन है, इसके इसके आर पर मेरा हाथ नहीं जा रहा, रुक जा रहा है। लेकिन अगर वाटर ऐसे यहाँ वाटर रखा होता मैं ऐसे हाथ आर पर कर पाता बड़े आराम से, और एयर में तो और आराम से कर पाऊंगा। तो ये क्या हो रहा है, ये क्यों हो पा रहा है, सोचो इसको। तो ये जो सॉलिड होते हैं ना, इनके जो ये जो जिस पार्टिकल से बने होते हैं, ये एक दूसरे को इतना स्ट्रांगली पकड़ के रखते हैं ना, इतना ज्यादा टाइटली पकड़ के रखते हैं। जो पार्टिकल्स हैं यहाँ पर, ये जिस भी पार्टिकल से ये पेन बनी है, वो पार्टिकल्स ने एक दूसरे को इतना टाइटली पकड़ा हुआ है कि जिस वजह से मेरा हाथ आर पार नहीं जा पा रहा। वो मुझे मेरे वो उन वो आसपास इतने ज्यादा क्लोजली पैक्ड हैं, इतने ज्यादा चिपके हुए हैं, फोर्स इतना ज्यादा फोर्स लग रहा है इनके बीच में कि मेरा हाथ आर पार नहीं जाने दे रहे वो, ठीक है। उनका फोर्स मेरे द्वारा लगाए गए फोर्स से ज्यादा है। हाँ, अगर मैं और ज्यादा फोर्स लगाऊंगा तो टूट जाएगा, लेकिन मेरा हाथ आर पार जाएगा तब जब मैं इस फोर्स को तोड़ पाऊंगा। पानी में क्या होता है, पानी में आप आराम से हाथ आर पार ऐसे करते हो, क्योंकि पानी के पार्टिकल्स के बीच में इस क्या होता है, फोर्स थोड़ा मतलब फोर्स ऑफ अट्रैक्शन कम होता है, पार्टिकल्स एक दूसरे को थोड़ा लूजली अट्रैक्ट करते हैं, तो जिस वजह से क्या होता है, लेस अट्रैक्ट करते हैं। जिस वजह से क्या होता है, जब आप हाथ को आर पार डालने की कोशिश करते हो तो होता यह है कि वो पार्टिकल्स के बीच में एक तो स्पेस होता है और दूसरा वो फोर्स कम होता है, तो जिस वजह से आप पार्टिकल्स को इधर उधर आराम से अपने हाथ से शिफ्ट कर सकते हो, ठीक। तो यहां पर अगर हम गैसेस की बात करें तो गैसेस के पार्टिकल्स में तो इतना कम फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होता है। देखो सिंपल सी बात है, अगर कोई ये दो पार्टिकल्स हैं, इनके बीच में फोर्स बहुत ज्यादा लगेगा, ये इसको खींच रहा है इसको, तो ये एकदम टाइटली पैक्ड होंगे ऐसे, जैसे सॉलिड्स में होते हैं ऐसे एकदम टाइटली पैक्ड होंगे, ठीक है। लेकिन अगर मैं वाटर की बात करूं, इनके पीछे फोर्स जो लग रहा है बहुत लेस लग रहा है, ये इसको खींच रहा है ये, लेकिन उतने ज्यादा, तो ये थोड़ा ज्यादा पास नहीं आ पाएंगे, थोड़े दूर दूर रहेंगे। तो ये लिक्विड के पार्टिकल्स हो गए, ये लिक्विड के पार्टिकल्स हो गए जिनमें थोड़ा स्पेस होता है। और गैसेस के पार्टिकल्स में बहुत कम, ये एक दूसरे को, ये सॉलिड हो गया, ये लिक्विड हो गया और ये गैस हो गया। गैस के पार्टिकल्स एक दूसरे को बहुत ज्यादा लूजली अट्रैक्ट करते हैं, मतलब नहीं भी करते हैं, नेग्लिजिबल मान लो। पार्टिकल्स में फोर्स ऑफ अट्रैक्शन बहुत कम होता है, ये एक दूसरे को खींचते ही नहीं है, एक दूसरे को नहीं खींच पाते, जिस वजह से वो बहुत दूर होते हैं, बहुत दूर दूर होते हैं पार्टिकल्स एक दूसरे से, ठीक है। तो यहाँ पर क्या होता है, यहाँ पर जो भी MATTER है ना, वो MATTER के पार्टिकल हैं वो एक दूसरे को अट्रैक्ट करते हैं। क्या करते हैं, एक दूसरे को अट्रैक्ट करते हैं, जिस वजह से क्या होता है, जिस वजह से पार्टिकल्स क्लोजली पैक्ड भी हो सकते हैं, थोड़ा पास पास हो सकते हैं या दूर भी हो सकते हैं, डिपेंड कर रहा है कि कितना फोर्स ऑफ अट्रैक्शन पार्टिकल में लग रहा है। सॉलिड की बात की जाए तो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन पार्टिकल का बहुत स्ट्रांग होता है, तभी जो चीजें होती हैं इतनी सॉलिड होती है, पार्टिकल इतने पास पास अट्रैक्टेड होते हैं, इतने पास पास होते हैं कि वो एकदम रिजिड हो जाते हैं, ठोस हो जाते हैं। वहीं वाटर ठोस नहीं हो पाता, क्यों? क्योंकि पार्टिकल्स के बीच में लगने वाला फोर्स उतना स्ट्रांग नहीं है, दूर है पार्टिकल्स थोड़े, क्योंकि वो खींच ही नहीं पा रहे एक दूसरे को उतने स्ट्रांग फोर्स से। वहीं गैसेस में बात करें तो गैसेस तो बिल्कुल ही कोई मतलब इनमें फोर्स ऑफ अट्रैक्शन इतना कम है कि इनमें आ, मतलब ये पार्टिकल्स कहीं भी जा सकते हैं, इधर उधर कहीं पर भी मोशन कर सकते हैं। सॉलिड में ऐसा नहीं होता कि ये पेन का यहाँ वाला जो पार्टिकल है ये कहीं और निकल जाएगा, ये पीछे आ जाएगा, लेकिन गैसेस में ऐसा हो सकता है ना कि पार्टिकल जो भी यहाँ है वो यहाँ आ जाए। क्यों? क्योंकि ये दूसरे पार्टिकल्स पे इस पे दूसरे पार्टिकल्स इस पे कम फोर्स लगा रहे हैं, तो ये आजाद है एक तरीके से, तो ये कहीं भी मूव कर सकता है। लेकिन सॉलिड में ऐसा नहीं होता। वाटर में भी होता है, पार्टिकल्स के बीच में फोर्स थोड़ा कम होता है तो वो भी इधर उधर मोशन कर सकते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से हम ये समझ सकते हैं कि जो पार्टिकल्स ऑफ MATTER हैं वो एक दूसरे को अट्रैक्ट करते हैं, ठीक है। तो आज हम यहाँ तक ही करना था हमारा इस लेक्चर में, लेकिन हम एक और टॉपिक डिस्कस करने जा रहे हैं जो कि है डिफ्यूजन। डिफ्यूजन क्या होता है इसको आज हम डिस्कस करेंगे, ठीक है, इसको भी डिस्कस कर लेते हैं। डिफ्यूजन, डिफ्यूजन का मतलब होता है, अभी हम चीनी वाला एग्जाम्पल लेके चल रहे थे, हमने चीनी को स्थिर किया, चलाया तो चीनी पूरे पानी में मिक्स हो गई, तो इसी को डिफ्यूजन कहते हैं। डिफ्यूजन का मतलब होता है intermixing of different kind of particles. अगर तो देखो चीनी के पार्टिकल्स अलग हैं, पानी के पार्टिकल्स अलग हैं, उनका इंटरमिक्सिंग हो रहा है ना, वो इंटरमिक्स हो रहे हैं आपस में, घुल जा रहे हैं, तो ये डिसॉल्व होना ही क्या है, डिफ्यूजन है। घुल जाना ही क्या है, डिफ्यूजन। डिफ्यूजन का मतलब होता है intermixing of particles of different kinds, अलग अलग, जैसे वाटर के पार्टिकल्स और चीनी के पार्टिकल आपस में इंटरमिक्स हो रहे हैं, चीनी क्या और इंटरमिक्स हो जा रहा है, या सॉल्ट क्या और इंटरमिक्स हो जा रहा है, पोटेशियम परमैंगनेट क्या हो रहा था, इंटरमिक्स हो जा रहा था। जब पार्टिकल्स की इंटरमिक्सिंग होती है ना, तो इसी को हम डिफ्यूजन कहते हैं। इसको एक और टर्म्स में समझ सकते हैं। देखो चीनी को आपने डाला, चीनी नीचे गई पहले, चीनी का चीनी की मात्रा वहां ज्यादा थी, उसके बाद चीनी वहां जाने की कोशिश कर रही है जहां वो नहीं है, यानी पानी के उस स्पेस को उस स्पेस को कवर करने की कोशिश कर रही है जहां पर चीनी पहले से प्रेजेंट नहीं है। तो यहां पर एक आप बात और समझ सकते हो, किसी भी पार्टिकल का मूवमेंट हायर कॉन्सेंट्रेशन से लोअर कंसंट्रेशन की तरफ, हायर कंसंट्रेशन से लोअर कंसंट्रेशन की तरफ, मतलब चीनी वहां जाने की कोशिश कर रहा है जहां वो नहीं है, यानी जहां वो नहीं है वहां उसकी मात्रा कम है। कंसंट्रेशन का मतलब होता है मात्रा, तो जहां उसकी मात्रा कम है, जहां उसकी कंसंट्रेशन बहुत कम है, चीनी वहां जाने की कोशिश कर रही है, इसीलिए पूरे वाटर में फैल जा रही है ना। नीचे चीनी आपने डाली तो अगर वहां पर उसका कंसंट्रेशन बहुत ज्यादा है तो वो वहां नहीं रहना चाहेगी, वो कहाँ जाना चाहेगी, पूरे पानी में फैलना चाहेगी जहां वो नहीं है, यानी वो हायर कंसंट्रेशन जहां उसकी मात्रा ज्यादा है वहां से वो कहां जाने की कोशिश करिए जहां उसकी मात्रा कम है। तो ये भी क्या कहलाता है, डिफ्यूजन कहलाता है। डिफ्यूजन का मतलब होता है पार्टिकल्स का आपस में इंटरमिक्स हो जाना, पार्टिकल्स का आपस में इंटरमिक्स हो जाना। आप देखिए जो एक्वेटिक एनिमल्स हैं वो ब्रीद कैसे कर रहे हैं, वो सांस कैसे ले रहे हैं, एक्वेटिक एनिमल सांस कैसे ले रहे हैं, क्योंकि जो ऑक्सीजन है या जो एयर है वो पानी में डिफ्यूज हो रही है, पानी में घुल रही है। जो एटमॉस्फेरिक ऑक्सीजन है, जो एटमॉस्फेयर में जो प्रेजेंट एयर है वो पानी में घुल रहा है ना, तभी तो उससे तभी तो पानी में ऑक्सीजन जा रहा है और उस ऑक्सीजन का यूज कौन कर रहा है, एक्वाटिक एनिमल्स कर रहे हैं। तो डिफ्यूजन बहुत जगह आपको देखने को मिल जाएगा। तो डिफ्यूजन समझ गए, जब दो टाइप ऑफ पार्टिकल आपस में इंटरमिक्स होते हैं, आपस में घुल जाते हैं। जैसे चीनी क्या कर रही है, चीनी पानी के साथ मिल रही है, पानी के जो भी पार्टिकल्स हैं उनके बीच में जाके चीनी का पार्टिकल सेटल कर रहा है, तो ये क्या कहलाएगा, ये डिफ्यूजन कहलाएगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अब यहां पर अगर क्या लिखा है, particles of matter are continuously moving, that is they possess what we call the kinetic energy. अब सबसे पहले हम काइनेटिक एनर्जी को समझते हैं। यहाँ पर ना हम डिफ्यूजन को थोड़ा अच्छे से समझेंगे। तो सबसे पहले डिफ्यूजन को समझने के लिए हम काइनेटिक एनर्जी को समझते हैं। मैं आपको बहुत सिंपल तरीके से बताता हूँ। जब भी कोई चीज मोशन में होती है ना, क्या होती है, मोशन में। अगर कोई चीज मोशन कर रही है तो यानी उसके पास काइनेटिक एनर्जी है। जैसे आप एक बॉल को थ्रो कर रहे हो, थ्रो करने के बाद जब बॉल मोशन में आ गई तो बॉल किस एनर्जी के साथ मोशन कर रही है, बॉल काइनेटिक एनर्जी के साथ मोशन कर रही है। हर वो ऑब्जेक्ट जो मोशन कर रहा है खुद से, आपने फोर्स लगा दिया, आपने फोर्स लगा के काम खत्म कर दिया, फोर्स लग चुका ना, फोर्स लग, अब लगातार तो नहीं लगा रहे ना, एक बार बॉल फेंक दी तो फेंक दी, अब बॉल खुद मोशन कर रही है ना। जब ऑब्जेक्ट खुद मोशन करता है ना तो उसके पास जो एनर्जी होती है वो उसकी काइनेटिक एनर्जी होती है। ऐसे अगर मैं इस, इस पेन को यहाँ से ऐसे छोड़ूं तो पेन मोशन में आ जाएगी, हालांकि मैं छोड़ूंगा नहीं, पेन मोशन में आ जाएगी। तो पेन, पेन मोशन में आ गई तो पेन के पास क्या आ गई, काइनेटिक एनर्जी आ गई। ठीक है, तो अब पार्टिकल्स, अभी हमने पढ़ा सेकंड प्रॉपर्टी हमने क्या पढ़ी कि जो पार्टिकल ऑफ matter है वो लगातार मूव करते हैं, तो अगर वो लगातार मूव करते हैं तो उनके पास क्या होगी, उनके पास काइनेटिक एनर्जी होगी। उनके पास कौन सी एनर्जी होगी, उनके पास काइनेटिक एनर्जी होगी। तो पार्टिकल्स ऑफ matter के, के पास क्या होती, काइनेटिक एनर्जी होती। अब क्या होता है ना, जब आप पार्टिकल्स को गर्म करते हो, हीट करते हो, जैसे अभी मैं आपको एक एग्जांपल लेता हूं, आप ना आ, पानी को, पानी में चीनी, नॉर्मल पानी ले लो, उसमें चीनी घोलो और आप पानी को गैस पे चढ़ा दो और उसमें चीनी घोलो, किस कंडीशन में चीनी जल्दी घुलेगी? ऑब्वियस सी बात है, जब आपने पानी को गर्म किया, जिस पानी को आप गर्म करो उसमें चीनी घोलोगे तो चीनी जल्दी घुल जाएगी एज कंपेयर टू नॉर्मल पानी या ठंडा पानी। क्यों होता है ऐसा? क्योंकि देखो क्या होता है ना, पार्टिकल्स जो पा-, जब पानी गर्म है तो उसमें जैसे ही आप चीनी के पार्टिकल्स को डालते हो तो चीनी के पार्टिकल्स गर्म हो जाते हैं, तो वो जो हीट एनर्जी मिल रही है चीनी के पार्टिकल्स को, वो हीट एनर्जी काइनेटिक एनर्जी में चेंज हो जाती है। जो भी पार्टिकल्स को हीट एनर्जी मिल रही है वो हीट एनर्जी किस में कन्वर्ट हो जाती है, काइनेटिक एनर्जी में कन्वर्ट हो जाती है। और काइनेटिक एनर्जी के कन्वर्ट होने के बाद पार्टिकल्स की जो काइनेटिक एनर्जी वो बढ़ जाती है। मेरी बात समझना ध्यान से, हम जब भी पार्टिकल्स को गर्म कर रहे हैं, चीनी जल्दी क्यों घुल जाती है गर्म दूध में या गर्म पानी में? क्यों? क्योंकि गर्म दूध और गर्म पानी में होती है हीट एनर्जी, और वो हीट एनर्जी मिलती है चीनी के पार्टिकल्स को। तो हीट एनर्जी मिलने के बाद चीनी की काइनेटिक एनर्जी, वो हीट एनर्जी जो होती है वो चीनी की काइनेटिक एनर्जी में कन्वर्ट हो जाती है, और वो काइनेटिक एनर्जी में कन्वर्ट होने के बाद चीनी की स्पीड, देखो काइनेटिक कोई चीज मोशन कर रही है तो जितना तेज मोशन करेगी काइनेटिक एनर्जी उतनी ज्यादा। तो अगर काइनेटिक एनर्जी, वैसे ही अगर काइनेटिक एनर्जी को ज्यादा कर दोगे तो वो तेजी से मोशन करेगा। तो कोई भी चीज जिसकी काइनेटिक एनर्जी ज्यादा वो ज़्यादा तेज़ी से मोशन करेगा ना, तो जैसे ही आप गर्म दूध या गर्म पानी में चीनी को डालते हो तो चीनी के पार्टिकल्स क्या करते हैं, या चीनी के पार्टिकल्स को जो हीट एनर्जी मिलती है वो हीट एनर्जी उनकी काइनेटिक एनर्जी में कन्वर्ट हो जाती है, और काइनेटिक एनर्जी ज़्यादा होने की वजह से पार्टिकल जल्दी जल्दी मोशन करने लगते हैं, और जिस वजह से वो जल्दी जल्दी बिल्कुल फैलना शुरू करते हैं, और जिस वजह से डिफ्यूजन बढ़ जाता है। तो जब भी आप टेम्परेचर राइज करते हो तो डिफ्यूजन बढ़ जाता है, डिफ्यूजन रेट यानी जो पार्टिकल्स की इंटरमिक्सिंग है वो जल्दी जल्दी होने लगती है। इसका सीधा सा रीजन ये है कि टेम्परेचर बढ़ाने से जो पार्टिकल्स हैं उनकी काइनेटिक एनर्जी बढ़ जाती है, और काइनेटिक एनर्जी बढ़ने से वो जल्दी जल्दी क्या होते हैं, इधर उधर मूव करने लगते हैं और डिफ्यूजन को तेज कर देते हैं। तो जो हमारा डिफ्यूजन होता है ना वो टेम्परेचर बढ़ाने से बढ़ जाता है, ये आपका क्वेश्चन आ सकता है, ठीक है। तो आज के लेक्चर में हम इतना ही कवर करेंगे। नेक्स्ट लेक्चर जो हमारा होगा वो स्टेट्स ऑफ MATTER पर होगा। ओके, आप लोग इसको देखिए एक बार दो बार जितनी बार आपको जब तक समझ में नहीं आता आप कमेंट्स में डाउट भी अपना भेज सकते हैं कि सर ये चीज़ समझ में नहीं आई तो मैं उसको भी क्लियर कर दूंगा जो नेक्स्ट लेक्चर है उसके साथ। ठीक है, थैंक यू।